Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Social School. I hope you people are good. ठीक हो, मस्त हो, बेहतरीन हो। Finally SST begins. आज तेरह तारीख का एग्जाम देकर आए हैं। जिन बच्चों का एग्जाम था, I wish कि आपका एग्जाम बहुत अच्छा गया हो। अब हमारे सामने तेरह तारीख का ये आधा दिन है, चौदह तारीख पूरा है और पंद्रह तारीख की सुबह है। तो अब इस इतने समय में क्या मैक्सिमम आउटपुट निकाला जा सकता है, किस तरह से सही तरह से चीजों का इस्तेमाल किया जा सकता है, किन रिसोर्सेज पे फोकस किया जा सकता है, कैसे टाइम यूटिलाइज किया जा सकता है, आगे हम मिलकर हम मिलकर क्या करने वाले हैं वो सारी चीजें मैं आपको बताता हूं। Now it's the time to gear up. देखो कहानी सीधी सी है। पॉइंट क्या है कि मैंने जो आपको बताया कि ये सारे दिन हमारे प्रिपरेशन के थे, इनमें हमने बहुत कुछ कवर कर लिया है, सब कुछ कवर कर लिया है, I would say सब कुछ कवर कर लिया है। अब आगे क्या है, तो तेरह तारीख, चौदह तारीख और पंद्रह तारीख की सुबह, तो पंद्रह तारीख की सुबह तो मैं ऐसा मानता हूं कि वो आपकी रहेगी, सिर्फ आपकी रहना चाहिए वो, और आपको क्या करना है वो सारी चीजें मैं गाइड करते चलूंगा। बट लेकिन अगर देखा जाए तो तेरह तारीख का आधा दिन और चौदह तारीख का पूरा दिन, इसे कैसे इस्तेमाल करना है, तो आगे क्या प्लान अहेड होने वाला है, रोड मैप क्या है, देखो समझो। जरूरी क्या है किसी भी एग्जाम के लिए, किसी भी एग्जाम के लिए जरूरी है लेक्चर्स पूरे बना चुका हूं, सारे चैप्टर आपको हर एक चीज मिल जाएगी। तो जिन्होंने देख लिया वेल एंड गुड, अब आपके पास समय नहीं है लेक्चर्स को देखने का, क्लियर। उसके बाद में क्या है, रिवीजन। रिवीजन हमने कंप्लीट कर लिया है। अब इस पॉइंट पर अगर जैसे आप देखोगे तो रिवाइज करके भी कंप्रेस करके उसको मैंने कम से कम दस से बारह घंटे में कंप्रेस किया है। पूरे चैप्टर सारे किसके किस chapter, detail explanation, revision, important question सब उसमें आ जाएगा। वो रिवीजन सेशन हमने अभी अभी रिसेंटली अभी अभी किए हैं। तो अब आपका समय कैसे बच रहा है उस हिसाब से आप उन रिवीजन सेशंस पे रिलाई कर सकते हो, you will not regret, आपको पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा। लेकिन अभी अब समय की नजाकत को देखते आगे और क्या किया जाना चाहिए वो बताएंगे। प्रैक्टिस सेशंस इंपॉर्टेंट होते हैं, पॉइंट। STRATEGY, अब देखो STRATEGY का सीधा सा कंसेप्ट है कि कोई STRATEGY काम नहीं करेगी जब तक तुम काम नहीं करोगे। तो अब मेरा यह मानना है कि अभी तक जितना भी जो भी हुआ निकल गया, जो अब आगे समय है उसको देखो, उसको देख के अपने हिसाब से काम करो। STRATEGY को आप बिठा दो एकदम ताक पे। अब पॉइंट यह है कि आप क्या कर रहे हो, जो एसेंशियल है उसे कंप्लीट करो। तो एसेंशियल्स की अगर हम बात करें तो देखो लेक्चर्स अब फिजिबल नहीं कि आप देख पाओ, रिवीजन सेशंस पे आप रिलाई कर सकते हो, प्रैक्टिस सेशन और final touch up. Final touch-up की बात करते हैं अब अगर हम, तो देखो वैसे तो अगर मैं बात करूं तो ये STRATEGY के STRATEGY की बात कर लो, इसको STRATEGY समझ लो, या फिर कह लो कि जो आपकी मदद के लिए, ठीक है, तो आपकी मदद के लिए हर चीज, जैसे बोर्ड एग्जाम में क्या आपको मैंने बताया कि पांच नंबर का मैप वर्क आना है, मैप वर्क हमारा कंप्लीट हो गया, तो तुम पहले मैप वर्क सिक्योर करो अपना। उसके बाद में क्या है, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, केस बेस्ड कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। और जितनी भी समस्याएं आपकी, जो भी डिफिकल्ट टॉपिक्स है आपको, जैसे क्या कि आ, क्या बोल सकते हैं, differentiate between question civics economics के, पॉलिटिकल पार्टीज कैसे याद रखना है, क्रॉप्स कैसे याद रखना है, निमोनिक्स क्रॉप्स के ऊपर कैसे आपको डिफरेंट क्रॉपिंग सीजन। तो पॉइंट है कि मैंने सब कुछ पढ़ा दिया है, लेकिन अभी सिचुएशन ये है कि अब आप हर चीज देख नहीं सकते हो, अब आप हर चीज देख नहीं सकते हो, इस चीज को आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो लेक्चर्स ठीक है हटा सकते हैं आप, STRATEGY वगैरह या फिर जो ये डिफिकल्ट टॉपिक्स वगैरह है। तो देखो अगर किसी एक स्पेसिफिक चीज में पढ़ रहे हो, जैसे मैं आपको एक चीज बता दूं, दो बच्चे दो तरह के, एक वो है जिन्होंने सब कुछ पढ़ लिया है लेकिन कुछ कुछ टॉपिक परेशान कर रहे हैं। तो अगर कुछ कुछ टॉपिक परेशान कर रहे हैं तो you are just required to search कि क्या टॉपिक आपको परेशान कर रहा है, आपको सब मिल जाएगा, सारी चीजों पे मैं वीडियो बना चुका हूं, ठीक है। अब लेकिन वो बच्चे जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा है तो वो कुछ कुछ टॉपिक तो परेशान कर ही नहीं रहे होंगे, तुम्हें तो पूरा का पूरा सिलेबस परेशान कर रहा होगा। तो अब आपके लिए देखो क्या है, लेक्चर्स हटा दो, ठीक है, STRATEGY वाली चीज हटा दो। अब आप, अब आप आ जाओ क्या कि प्रैक्टिस सेशन है और फाइनल टचअप है। तो प्रैक्टिस सेशन और फाइनल टचअप के थ्रू हम कवर कोशिश ये करेंगे कि हर तरह के स्टूडेंट को साथ में लेके चलें। प्रैक्टिस सेशंस तो पांच बजे वाले सेशन रहेंगे हमारे, उनमें प्रैक्टिस कर लेंगे। अब फाइनल टचअप की बात हो रही है तो मैं आपको फाइनल टचअप भी देते चलूंगा। एक बार जो बोलते हैं ना कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन होता चले जाए, वो रिवीजन के लिए जिन बच्चों ने कुछ नहीं पढ़ा है तो मैं आपको again I am telling you this क्या कि मैं हर चीज का रिवीजन करवा चुका हूं, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी, civics. तो जिससे अगर आप देखेंगे तो इन लेक्चर्स को देख के आप अपने पार्ट पे अपना टाइम मैनेज करते हुए रिवीजन कर सकते हो। और ये सिर्फ रिवीजन नहीं होगा, एक कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज होगा सिलेबस का, ठीक है। तो अब पॉइंट ये कि टाइम को देखना कितना टाइम तुम्हारे पास बच रहा है। अगर आज से भी जैसे तुम शुरू करते हो तो टू एक्स पे देखोगे तो छह घंटे आपको चाहिए रहेंगे। तो जैसे एक सिटिंग में हिस्ट्री निपटाओ एक दो घंटे की, ठीक है, टू एक्स पे देख के एक सिटिंग में आप ज्योग्राफी निपटाओ, एक सिटिंग में इकोनॉमिक्स और एक सिटिंग में civics. उसके साथ साथ में जो पॉइंट अब ये है प्रैक्टिस सेशन रिवीजन हो गया, तो प्रैक्टिस सेशन और फाइनल टचअप में मैं पांच बजे वाले सेशंस रहेंगे हमारे, ठीक है। तो तेरह तारीख का पांच बजे सेशन, चौदह तारीख का पांच बजे वाले सेशन, इसमें जितना हम कवर करेंगे ना उसमें वो सारी चीजें कवर हो जाएगी जो कल आप पंद्रह तारीख को आपसे एग्जाम में पूछी जानी है। मतलब ऐसा नहीं कि मुझे पेपर पता चल गया, लेकिन एक बोलते ना कि ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग जो मैंने आज तक डेवलप करी है वो हम कवर करने वाले पांच बजे वाले सेशन में। समझ में आया? तो इस तरह से हमारी आगे की STRATEGY रहने वाली है। अब जैसे बात करें क्या, तो तेरह मार्च, तो तेरह मार्च में शाम में पांच बजे वाला सेशन रहेगा हमारा, शाम में पांच बजे वाला सेशन, जिसमें हम क्या करने वाले हैं कि सारे फैक्ट्स जो हैं, ठीक है, जो कह सकते हैं शॉर्ट आंसर टाइप चीज रहेगी, जो एमसीक्यूज टाइप चीज रहेंगी, वो मतलब ये सेशन कुल मिला के ऐसा रहेगा कि आपका पूरा सिलेबस रिवीजन के साथ साथ जो इंपॉर्टेंट चीजें, जो फैक्चुअल चीज है उस पर स्नैप रिकैप हो जाएगा, आपको वो डेटा मिल जाएगा, आपको वो कह सकते हैं आइडिया मिल जाएगा कि हाँ एक नंबर दो नंबर के क्वेश्चन आ रहे हैं तो वो हमारे से बहुत अच्छे से बन जाएंगे। तो ये सेशन एक इंपॉर्टेंट सेशन होगा, ठीक है। अब वही होगा क्या, चौदह तारीख है तो चौदह तारीख के दिन मॉर्निंग में मैं आपको क्या देने वाला हूं, ठीक है, मॉर्निंग में एक वीडियो का एक मतलब एक बोलते हैं ना एक मास्टर वीडियो मिलने वाला है कि मॉर्निंग में आप अपने पार्ट पर रिवाइज करो। मैं आपका पूरा देखो, मेरे पढ़ाने से आप नहीं पास हो रहे हो, मेरे पढ़ाने से आप बहुत अच्छे नंबर नहीं ला रहे हो, आपके पढ़ने से, आपके मेहनत करने से डिफरेंस क्रिएट होगा। मैं अपने एंड पे अगर मान लो सौ प्रतिशत दे रहा हूं ना, तो उसके बदले में आपको दो सौ देना पड़ेगा, तब जाके हमारी बात बनेगी। तो मॉर्निंग का टाइम मैं इसीलिए फ्री रख रहा हूं, मॉर्निंग का टाइम फ्री रख रहा हूं कि जिसका जो प्लान रहेगा, जिसका जो बच रहा है बैकलॉग, जिसको मैंने बता दिया रिवाइज करना है, तो वहां पे आप खुद पे समय दो।
किसी भी टीचर के पढ़ाने से आप पास थोड़ी ना होते हो, आपको खुद मेहनत तो करना पड़ेगी इस चीज, मतलब हार्श रियलिटी, लेकिन एक्सेप्ट करो। तो आप जब मॉर्निंग का समय सदुपयोग कर लोगे ना, तो फिर अगेन हम 5 बजे मिलेंगे। तो यहां पे 5 बजे में कल हम क्या करेंगे, पूरे लॉन्ग आंसर वगैरह वो सारी चीजें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब कुछ बता देंगे। फिर 15 तारीख को देखो, आइडियली मेरा ये मानना, मैंने आपको बताया भी था what to do one day before the exam, वो उस वीडियो की पूरी STRATEGY मैंने आपको अच्छे से समझाया था क्या कि आपको कैसे क्या प्रिपेयर करना है वन डे बिफोर एग्जाम। तो इस दिन का 14 तारीख का इस्तेमाल कैसे करना है, 15 तारीख की सुबह का इस्तेमाल कैसे करना है, तो वो आपकी खुद की रहना चाहिए, क्योंकि आपने जितना पढ़ा है ना उसको कंसोलिडेट कर लो। ऐसा नहीं कि सुबह सुबह कुछ पढ़ लोगे नया तो वही एग्जाम में आ जाएगा। पॉइंट है कि आपने जितना पढ़ा उसको कंसोलिडेट कर लोगे तो वो अगर एग्जाम में आएगा तो आप लिख पाओगे, नहीं तो जितना पढ़ा है वो भी काम का नहीं रह जाएगा और जो नया पकड़ने की कोशिश कर रहे थे वो भी नहीं पकड़ पाओगे। लेकिन अब देखो हर तरह का स्टूडेंट रहता है, तो सुबह विल ट्राई कि विल हैव अ सेशन कि जिसने कुछ नहीं पढ़ा, जो 15 तारीख की सुबह उठ रहा है, तो उसके लिए, या फिर कह सकते हैं ना, बोलते हैं ये सेशन हम उन लोगों के लिए रखेंगे जिनको सच में बहुत ज्यादा जरूरत है उस समय किसी ऐसी चीज की जो उनकी मदद एग्जाम में कर दे। तो विल ट्राई कि 15 तारीख को वैसा कुछ सेशन रखें। बाकी ब्रॉडली ये हमारा प्लान होने वाला है। तो आप खुद भी मेहनत करना, ठीक है। आप अगर 200% मेहनत करोगे मेरे 100% मेहनत करने पे तो मजा आएगा, ठीक है। और आप अगर 200% करोगे तो मैं 400% करूंगा। पर पॉइंट बीइंग है कि साथ में करना पड़ेगा, सिर्फ मेरे पढ़ा देने से काम नहीं हो जाएगा। आपको ये चीज एक्सेप्ट करना होगी, आपको बार बार रिवाइज करना होगा। नोट्स मैंने आपको दे दिए, रिवीजन पूरा करवा दिया, ठीक है। और ये जो फाइनल टचअप वाले और प्रैक्टिस सेशन रहेंगे इसमें कुछ नहीं छूटेगा, सब कवर हो जाएगा, ठीक है। तो मैं पूरी तरह से तैयार हूं और मुझे इतना कॉन्फिडेंस है कि अगर आप मेहनत करोगे, देखो आप मेहनत नहीं भी कर रहे हो तो भी मुझे कॉन्फिडेंस कि आप अगर मेहनत करोगे तो आप आपकी एक्सपेक्टेशन से 10 गुना बेहतर करके आओगे, ये मैं लिख कर दे सकता हूं। तो इतनी सी बात है बस। अब क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है सब पे मिट्टी डालो। अब ये जो अब समय है, देखो जब जागो तब सवेरा, it's never too late to start, start now and be a winner. मैं आपको 1000 बार बात, अ, बता चुका हूं ये चीज। तो आपको अब बस उसी चीज में विश्वास रखना है कि अभी जाग रहे हो ना अगर, तो अभी से आपके पास जितने भी 70-72 घंटे हैं उन घंटों का सही इस्तेमाल कर लोगे तो you will not regret, you will not regret. मतलब हर एक मिनट जो आप इन्वेस्ट करोगे उस पर आपको किसी प्रकार का रिग्रेट नहीं होगा। बस इतनी सी बात थी। तो let the game begin. SST की तैयारी करते हैं ताबड़तोड़ तरीके से। उसी के साथ साथ में अगर आप टेस्ट, जैसे आप बोलते हैं ना प्रैक्टिस के लिए टेस्ट सीरीज देना चाह रहे हो, अब बहुत ज्यादा समय किसी चीज पे मत बिताना। आपके सामने क्वेश्चन है, फटाफट प्रैक्टिस करने, करते चलना। तो ALL INDIA MOCK TEST चल ही रहा है Unacademy ऐप पे, जहां पे आप एमसीक्यूज के फॉर्म में चेक कर सकते हो कि आपने जितना पढ़ा है कितना रिकॉल कर पा रहे हो, कितने क्वेश्चन सही जा रहे हैं। और प्रिपरेशन टेस्ट करने के साथ साथ में you can win up 90% scholarship, ठीक है। तो यू कैन ट्राई दिस, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी Unacademy ऐप पे। ये फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट है, यूज द कोड digraj, D I G R A J digraj, और आप अपनी प्रिपरेशन टेस्ट करो, ठीक है। और देख लो कितने क्वेश्चन बन रहे कितने नहीं। तो मैथ्स के लिए और SST के लिए ये चल रही है टेस्ट सीरीज। अभी के लिए साइन ऑफ करता हूं, signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.